लीजे फ्रेंट एक और घटना उत्राखंड में हो गई है फर्जी भर्ती को लेकर तो आप देख सकते हैं उत्राखंड परियोहन निगम के नाम पर चल रही फर्जी भर्ती तो ये भर्ती कौन सी है उसके बारे में डिटेल में इस वीडियो में आपके साथ में इंफ्रमिशन की थी उसको जो हाइयर किया गया था उसने ऑनलाइन फॉर्म भर्ने भी स्टार्ट कर दिये थे लगवागत तीन सो रुपे एक फॉर्म के लग रहे थे बाद में तमाम परियोहन विभाक की ओर से तमाम अलग अलग जगों से जब उसका बिरोध हुआ इबन जो परियोहन मं अंत्री हैं उनको तक ही पता था कि यह भरती हो रही है तो इसी में आप देख सकते हैं आंदोलन के बाद भले ही उत्राकंड परियोहन निगम ने निजी एजनसी के जरिये चल रही 589 चालकों परिचालकों की भरती प्रकरिया पर फिलहाल रोक लगा दियो लेकिन एजनसी अभी भी परियोहन विभाग के नाम पर आवेधन मांग रही है तो यह कैसे हो सकता है और क्यूं हो रहा है और ऐसा खुले आम किसलिए हो रहा है यह जो है सोचने वाला भी सह है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेकिन एजनसी अभी भी परियोहन विभाग के नाम पर नहीं एजनसी ने पता भी निगम मुख्याले का दिया हुआ है और बरती के लिए चिन भी निगम का लगाया हुआ है तो बिग्यापन देखकर हज्जारों लोग इसमें फॉर्म भर रहे हैं तो आप देख सकते हैं किस तरह से तमाम परिवहन विभाग के नाम पर परिवहन व से फोर्ट के मुख्यांग्स तो आप देख सकते हैं बस अंचालन वह निगम में बरतमान में 803 नियमित और 1687 विशेष रेणी के संविधा परिचालक तेनात हैं इसके साथ ही 622 नियमित वह 1345 विशेष रेणी संविधा चालक बस अंचालन करते हैं इन सभी के लिए रोज जो है इतना ओरड़ी इंप्लॉइमेंट होने के बावजू दिया इनको परमाने करने को जा है विभाग ने जो है एजेंसी के माध्यम से यानि के आउट्सोर्सिंग के माध्यम से आठ करिब 589 पदों के लिए भरतिया निका रहे अब सवाल खड़ा ये उड़ता है कि मानल तो अगर 10% लोगों भी फॉर्म बरे होंगे तो उनके 375 रुपिय कौन वापस करेगा कौन इसका जिम्मिदार होगा जब इसके उपर जो परिवहन विभाग के मिनिस्टर है उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें पता ही नहीं है कि इस तरह की परिवहन विभाग में अब कोई भरती नहीं होगी तो कैसे यह रुड़की की आउट्सोर्सिंग कमपनी जो है इसका फायदा उठा रही है और युवाओं को बेकूब बना रही है तो आप देख सकते हैं कही ने कही इस पे सरकार पे भी खड़ा उठता है सवार और निगम अब इस वीडियो में थैंक्स वॉचिंग में जेहन जे भारत जवत रखाएं